तो नमस्कार दोस्तों, मैं विजय शंकर चौहान स्वागत करता हूं आप सभी का इस gyan गंगा यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में irctc railway की तरफ से आपको मैं एक न्यू अपडेट देने वाला हूं और ये अपडेट आपको एक नई जानकारी प्रदान करेगा। सो दोस्तों, railway फिर से 100 स्पेशल ट्रेन चलाने की तैयारी में है। तो क्या कुछ है आज की इस वीडियो में आपको सारी जानकारी मिलने वाली है। सो प्लीज़ दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए और इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिए। सो दोस्तों, मैं इस चैनल पे irctc railway से अपडेट और न्यू ट्रेन के बारे में जानकारी देते रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों, चलते हैं अपडेट की तरफ। और यहाँ पे आप देख सकते हैं हम आ गए हैं हिंदुस्तान लाइव की साइड पे और यहाँ पे अपडेट किया गया है कि छठ पर घर जाना होगा और आसान, अगले महीने से 100 नई स्पेशल ट्रेनें चलाने की तैयारी में है railway, यानी 100 नई ट्रेनें चलाने की तैयारी में है railway. और ये जो अपडेट है ये 22 सितंबर को किया गया है। इस न्यूज़ की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप सिंपली वहां से क्लिक करने के बाद इस पेज पे आ जाएंगे। फिलहाल मैं यहाँ पे आपको बता दे रहा हूँ, आप चाहें तो न्यूज़ की लिंक पे क्लिक करने के बाद भी इस पेज पे आके पढ़ सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि भारतीय railway कोरोना काल में सभी स्वस्थ प्रोटोकॉल का पालन करते हुए चलाई ट्रेनें, ट्रेनों की संख्या में अगले माह से बढ़ोतरी करने की तैयारी। अक्टूबर और नवंबर में संभावित यात्रियों की संख्या देखते हुए व्यस्तम रूट पर लगभग 100 नई स्पेशल ट्रेन चलाई जा सकती हैं। इनमें से अधिकांश गौरतलब वातानुकूलित आदि एसी ट्रेनें होंगी। railway सभी स्पेशल ट्रेनों की श्रेणी के साथ 40 क्लोन ट्रेन चला रहा है, जिनमें से अधिकांश जो ट्रेनें हैं वो एसी कोच की हैं, जिनका किराया ज़्यादा होने के वजह से आम यात्री सफ़र कर नहीं सकता है। हालांकि इसमें मूल रूप से ट्रेन पर दबाव कम हुआ है, लेकिन सायन और सामान्य श्रेणी में यात्रा करने वाले यात्रियों को दिक्कतें अभी तक बनी हुई हैं। अक्टूबर और नवंबर में दुर्गा पूजा को लेकर दशहरा, दिवाली और छठ पूजा बड़े त्यौहार जैसे उसी समय यात्रियों की आवाजाही बढ़ जाती है। railway इस स्थिति के मद्देनजर अगले महीने लगभग 100 ट्रेन चलाने की तैयारी रख रही है। इनमें से आधा से ज़्यादा बिहार और बेंगलोर जोड़ने वाली ट्रेनें होंगी। यह यह सभी विशेष श्रेणी वाली ट्रेनें होंगी जो अभी आरक्षित कोच वाली हों। जनरल कोच में भी सोशल डिस्टेंसिंग बनाए रखने के लिए आरक्षण किया जाएगा। railway बोर्ड के सूत्रों के अनुसार हर जोन संभावित रूटों पर जानकारी ली गई है और ज़रूरत पड़ने पर ट्रेनों की संख्या बढ़ाई जा सकती है। हालांकि सरकार लोगों को यही अपील कर रही है कि वे वजह होने पर कहीं यात्रा ना करें, कम से कम आवाजाही, ताकि कोरोना से संक्रमण को फैलने से रोका जा सके। सो दोस्तों, फाइनली आज की इस वीडियो में यही अपडेट था। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं एक ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।